स्टडी आई सुनने वाले सभी मित्रों को राजेंद्र राणा का नमस्कार। दोस्तों, आज फिर आप लोगों के सम्मुख एक वीडियो के साथ हाजिर हूँ, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि कई बार जब आप नेट की समस्या से जूझते हैं तो कैसे अपने मोबाइल पर नेट को या नेट की स्पीड को आप तेज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए इससे पहले कि मैं अपने वीडियो को शुरू करूं, आप लोगों से अपील है कि ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियोस के नोटिफिकेशन पाने के लिए आप सर्वप्रथम मेरे चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों, टाइम को ज़ाया न करते हुए सीधो सीधे अपने वीडियो पर आते हैं। तो दोस्तों, जब भी आपको कभी नेट का प्रॉब्लम फेस करना पड़े तो दोस्तों आप दो प्रकार से अपने मोबाइल में नेट की स्पीड को बढ़ा सकते हैं। सर्वप्रथम तो आप सेटिंग में जाकर आप साथ के साथ देखते रहिए, क्योंकि बार-बार बाद में आप लोग फिर क्वेरी करते हैं कि आपने क्या बताया था। सेटिंग में जाकर SIM card and mobile network, इसमें जाकर आज की डेट में सभी मोबाइलों पर लगभग यही फीचर्स होते हैं, फिर भी थोड़ा बहुत अलग हो सकता है, तो आप लोग उसको देख लेना। वैसे यही फीचर्स आपको दिखेंगे। आप अपने जिस सिम का प्रयोग कर रहे हैं उस पर जाकर प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप को यहाँ फोर जी का ऑप्शन नहीं दे रहा है क्योंकि फोर जी मैं अपने दूसरे फ़ोन से यूज कर रहा हूँ। यहाँ देगा वो, यहाँ भी थ्री जी ही दे रहा है। इसको एल टी ई पे रखें। उसके पश्चात एक सेटिंग तो ये है, दूसरी सेटिंग जो है वो ये आप ध्यान रखें, कहीं मोबाइल्स में ए पी एन लिखा हुआ भी आता है और कहीं मोबाइल में access point name, access point name या आप देख रहे होंगे मैं मोबाइल नेटवर्क पर दिया हुआ है। तो इस पर आपको जाना है और न्यू ए पी एन पे आपको जाना है। जो भी दिया हुआ है उसे आप हटाएंगे और न्यू ए पी एन पे जाएंगे। तो न्यू पी ए पी एन में जब आप जाएंगे तो सबसे पहले आप देख लीजिए नेम का ऑप्शन है। नेम के ऑप्शन पे आपने जाना है और डब्लू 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 जिस भी नेटवर्क को आप प्रयोग करते हैं, एयरटेल को करते हैं तो डॉट एयरटेल, जियो को करते हैं तो डॉट जियो, आइडिया को करते हैं तो डॉट आइडिया। तो इस प्रकार आपने, एक सेकंड में देख लूँ मैं किस सिम का प्रयोग कर रहा था, आइडिया। तो आपने W W W dot Idea dot com लिख देना है और ओके कर देना है। उसके पश्चात दूसरा ऑप्शन ए पी एन का आ रहा है। यहाँ पे दोस्तों आपने आइडिया, और ध्यान दीजिएगा एन कैपिटल लिख रहा हूँ, आइडिया नेट लिख देना है। देख लीजिए एक बार ढंग से, आइडिया नेट लिख देना है, ओके कर देना। उसके बाद तीसरा ऑप्शन प्रॉक्सी का है, उसे आपने नहीं छेड़ना है। चौथा ऑप्शन पोर्ट का है, उसे भी आपने नहीं छेड़ना है। फिर यूज़र नेम का है पांचवा ऑप्शन, उसमें आपने W W W dot Google Google dot com लिख देना है। एक बार फिर देख लीजिए W W W dot Google dot com. उसके बाद पासवर्ड के ऑप्शन को भी आपने छोड़ देना है। उसके पश्चात सर्वर का ऑप्शन आता है। सर्वर के ऑप्शन में भी आपने W W W dot Google dot com लिख देना है और ओके कर देना है।
उसके पश्चात M M S C, M M S proxy, M M S port, M C C, इनको आपने नहीं छेड़ना है। जो ये सर्वर के पश्चात M M S C, M M S proxy, M M S port, इनको आपने नहीं छेड़ना है। एम सी सी का ऑप्शन जो दे रहा है इसमें 404 या 405 इस प्रकार से रहता है, तो आप 404 या 405, 405 कर दे रहा हूँ, इसे कुछ भी रख सकते हैं। और फिर है एम एन सी, तो यहाँ पे आपने eight six eight, eight six eight या फिर एट सिक्स फाइव भी आप डाल सकते हैं, इसको डालना है। और दस सबसे लास्ट में ये बियरर का ऑप्शन आ रहा है, कई मोबाइलों में कहीं कुछ और नाम भी दिया रहता है, तो उसको आप देख लेना। तो उस पर आपने एल टी ई भी सिलेक्ट कर देना है। अनस्पेसिफाइड पहले से सिलेक्ट रहता है, एक बार आप फिर देख लीजिए। बियरर का ऑप्शन है, इस पर आपने जाना है। अनस्पेसिफाइड पहले से टिक रहता है, एल टी एल टी ई को भी आपने टिक कर देना है, रोके कर देना है। और अब इस सेटिंग को आप सेव कर देंगे, सेव कर देंगे दोस्तों। तो ये आपने सेटिंग को सेव कर दिया। जैसे ही आप सेटिंग को सेव करेंगे तो आपके जो इंटरनेट की स्पीड है वो दुगनी या फिर अच्छी हो जाएगी। फिर भी आपके मोबाइल की स्पीड अच्छी नहीं होती है तो एक बार अपने मोबाइल को स्विच ऑफ कर दें और स्विच ऑफ करने के पश्चात फिर से चलाएं तो आपकी स्पीड अच्छी हो जाएगी। इसके अतिरिक्त एक दूसरा सेटिंग मैं आपको बताऊंगा जिसके माध्यम से भी आप अपने मोबाइल की स्पीड को बढ़ा सकते हैं। तो इसको देखिए, ये आपको सबसे पहले आपका मोबाइल है, आपने सेटिंग में जाना है और अबाउट फ़ोन का ऑप्शन होता है सेटिंग में, ये यहाँ पर है। और किसी किसी में एक्सेसिबिलिटी में भी ये ऑप्शन होता है, एडिशनल सेटिंग में जाकर एक्सेसिबिलिटी, यहाँ भी ये ऑप्शन किसी किसी मोबाइल्स में रहता है। तो अभी मेरे मोबाइल में ये आप साथ के साथ देखते रहिए, मेरे मोबाइल में ये अबाउट फ़ोन में है। बड़े ध्यान से आप देख लीजिए, अबाउट फ़ोन में सबसे ऊपर से ऑप्शन है MIUI version, MIUI version M I U I MIUI version लिखा हुआ है। उसी के नीचे से मॉडल नेम भी लिखा हुआ है। तो आप लोग औरों को छोड़िए और कोई सेटिंग आपने नहीं देखनी है। आपने मियू वर्जन मियू वर्जन पे आपने सात बार क्लिक करना है, क्योंकि मैं अपने मोबाइल पर इसे पहले ही कर चुका हूँ, इसलिए मेरे मोबाइल पे no need you are already a developer दिखा रहा है। आपने सात बार मियू वर्जन पर क्लिक करना है। आप एक दो बार क्लिक करते हैं तो वो दिखाएगा भी कि five more time, four more time, वैसे घटाता रहेगा। जब आप सात बार मियू वर्जन पर क्लिक कर लेते हैं तो उसके पश्चात आपका ये डेवलपर का ऑप्शन अपने मोबाइल पे खुल जाता है। वो कहाँ खुलेगा उसको देखने के लिए आपको फिर एक्सेसिबिलिटी पर जाना पड़ेगा। एडिशनल सेटिंग में जाकर एक्सेसिबिलिटी पे जाना पड़ेगा और एक्सेसिबिलिटी पर जब आप नीचे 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 जाते हैं, एक्सेसिबिलिटी ये देख लीजिए आप। एक बार मैं पुनः चला जाता हूँ, लास्ट से सेटिंग पे जाना है और एडिशनल सेटिंग पर जाना है। एडिशन सेटिंग एडिशनल सेटिंग पर जाकर ये डेवलपर ऑप्शन का अब ये ऑप्शन आ चुका है। इससे पहले ये ऑप्शन नहीं था। आप अपने मोबाइल पर बिना उसको किए भी देख सकते हैं, ये ऑप्शन पहले नहीं रहता है। वहाँ की क्लिक सेवन बार टाइम्स क्लिक करने के पश्चात ये ऑप्शन आता है। डेवलपर ऑप्शन पर अब जब आप क्लिक करेंगे तो इसमें कुछ कुछ सेटिंग्स हैं जिनको आपने सेट करना है। इसमें सभी को छोड़ते हुए सबसे पहले आपको सीधा नीचे नीचे आते रहिए आप, बाकी सारी सेटिंग को आपने नहीं छेड़ना है। ड्राइंग पर आ जाएंगे। जब ड्राइंग पर आप आ जाएंगे तो एक ऑप्शन आता है window animation scale. Window animation scale, ये मेरे मोबाइल पे एनिमेशन स्केल ज़ीरो पॉइंट फाइव हुआ हुआ है। आपके मोबाइल पे ये point ten animation scale one X, one point five X इस प्रकार से होगा। तो आप इसे पॉइंट फाइव एक्स पर ला दीजिए अगर ये आपके उसमें वन एक्स पर है या वन पॉइंट फाइव एक्स पर है। विंडो एनिमेशन स्केल इसको आपने पॉइंट फाइव एक्स पर लाना है। उसके नीचे ट्रांजिशन एनिमेशन स्केल ये भी वन एक्स के आसपास रहता है, आपने इसे भी पॉइंट फाइव एक्स पे लाना है। उसके बाद है animator duration, animator duration scale, इसको भी आपने वन एक्स के स्थान पर पॉइंट फाइव एक्स पर लाना है। उसके पश्चात आपने सीधा नीचे आते रहिए। बाकी किसी भी सेटिंग पर ध्यान रहे कि किसी भी प्रकार से आप चेंजमेंट ना कर दें, क्योंकि अगर आप थोड़ी सी भी चेंजमेंट सेटिंग पर करते हैं तो पूरी की पूरी सेटिंग चेंज हो जाएगी और आपको नेट चलाने में और भी अधिक दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो इसके पश्चात आप सीधा बाकियों को बाकी सेटिंग्स को छोड़ते हुए एक ये बैकग्राउंड बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट है, बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट है, तो इसमें आपने चाहो तो नो बैकग्राउंड प्रोसेस भी कर सकते हैं, जैसा भी आप करना चाहें। नो बैकग्राउंड प्रोसेस करेंगे तो आपका नेट अच्छा और अच्छा चल सकता है, पर स्टैंडर्ड लिमिट या at most one process two process आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, तो इस पर इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। हाँ, एक ये सेटिंग है। तो दोस्तों ये कुछ सेटिंग थी जिसको चेंज करने से आप अपने मोबाइल पर काफ़ी तेज़ी से नेट को चला सकते हैं। अगर आपको फिर भी नेट चलाने में दिक्कत होती है या तेज़ी के साथ आपका नेट नहीं चलता है तो आप कमेंट बॉक्स पर लिख सकते हैं।
तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, जिससे कि आप नेट को कैसे तेज़ी से अपने मोबाइल पर चलाना है ये इसमें बताया गया। ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं कमेंट करके, और चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको आगे ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद।